हाई गाईज नमस्ते वालकम बेक टू मैं चनाल होप यो अला रासम इसी ब्लोग में पारीश एन भॉक की टैम में नंदी हिल कैसे दिखता है वो एक्स्प्लोर करेंगे नंदी हिल में कुछ समय पिताने के बाद इन पहाडों पे मुस्म का बदलता मिजाज के साथ पहाडों के आसपास कुरे बादल सर पर सज रहा था और ठंड का हैसास होने लगा था दीमी दीमी हवाओं के साथ पादल बरसने लगा था नंदी हिल्स मनसून के टैम में एक अनुखा और उसुरत लगता है जब बारिस होती है नंदी हिल्स हरावरा हो जाता है और एंबर्मेंट सुन्दर और ताजगी से भर जाता है इसे ड्यान्स पोगी दैनी मोसम थोड़ा मुश्किल बनाता है गुमने के लिए नंदी हिल्स का मौनसून समय एक अलग ही चांद रहता है जहां आप मोसम के खुपसूर्थी और नेचर के साथ जूड़कर उसका आनन्द उठा सकते हो सांत माहोल में बैठके पहाड़ो बादल को देखने का फिलिंग्स कुछ अलग सा है यहां पर आके ना कुछ अलग सा सुकून के साथ थंडी थंडी हवा आपको मज़ा आ जाएगा यहां पर आपको मयूगा पाइन टॉप रेश्टूर्डन करनाटक गौर्वर्मेन का मिलेगा जहां पर अच्छे अच्छे खाना का अनन्द ले सकते हो इस रेश्टूर्ड में आपको साथ इंडियान, नौर्थ इंडियान और कॉंटिनेंटल डीसेश भी मिलता है रेश्टी खाना एंजर करते हुए आप रेश्टूर्डन से सीटी का बहुत ही अमेजिंग चमकदार भी देख सकते हो यहां के सुन्दर्त और सांती आपको हमेशा याद रहेगा यह जगा एकदम अलग है क्योंकि यहां के नजारे आपके दिल कुछ हो जाएगा लेकिन असली मज़ा तो यहां पर रात को ही दिखता है नंदी हिल के उपर से सारा सहर चमकता हुआ दिखाए देगा सिटी लाइट्स ना बहुत ही मस्त तो यही तक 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 इसी ब्लग में वीडियो पसंद आया है तो प्लीज लाइक से रहें सब्सक्राब मैं चनल नेक्स वीडियो में और एक्स्टोर करेंगे मर्निंग व्यू अप नंदी हिल्स और टेम्पूल भी घुम्डे जाएंगे तब तक के लिए बाय बाय ठेक केर मज़े करो थेंक्स पर वाचिंग